नमस्तार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं RPS समाचार तो चले श्राइब करते हैं आज की मुख्य खबर से अंतराष्टिय लब्ध प्रतिष्टित विद्वान डॉक्टर वाई एस पांडे प्रकास ने अपने जनम दिन पर नवोदय साहेतेक मंच के पदादीकारियों को मानद उपादी से बभूसुत किया रंग पांच जनवरी 2023 दिन गुरुवार को श्री बजरंग लोक मनक कल्यान समीती के प्रवंदक वानवोदय साहेतेक मंच के सनक्षक आदरणी डॉक्टर यमना शंकर पांडे प्रकास जी का जनम दिन बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया गया इस शिव अवसर पर मंच के संस्थापक अद्यक्ष आदरणी डॉक्टर उमप्रकास मिश्र मधुव्यत जी के कर कमल द्वारा आविर भावा अंजली पत्रिका अंक पांच का विमोचन फेस्बुक लाइव की द्वारा किया गया पत्रिका में डॉक्टर पाइंडे जी के द्वारा स्रजित रचनाओं प्रतियों और उनकी अंतरराष्टी उपलब्धियों को शामिल किया गया जिसका संपाधन मंच के कारकाणी अद्यक्ष क्रेश्न कांत मिश्र ने किया इस पत्रिका में मंच के सभी पतादीकारियों ने अपनी शुवी कामनाई प्रेशित की इस अबसर पर तमाम साहितिकार अपनी टिपडी के माध्यम से विमोचन के समय विमोचन करता डॉक्टर ओम प्रकास मिश्र मधूब्रत जी का होसला बढ़ाती रहे तर पस्चात साहे साड़े तीन बजे मंच के सभी पतादीकारियों द्वारा इस्ट्रीम याड पर डॉक्टर वाई एस पांडे जी के सम्मान में एक कारिकरम किया गया जिसमें प्रतिवा पांडे ने हे माता वीडा पाणी तम को दूर कर दो सरसुती बंदना से शिरुआत की उसके बाद लवकुष तिवारी माधवपुली ने शांदर स्वागत गीत प्रस्तो किया इसी कड़ी में डॉक्टर जे एन बेरागी ने बहुत ही सुंदर जनम दिन पर सोहर गाया डॉक्टर पूर्डिमा पांडे जी ने अपने शब्दों में शुबकामनाय प्रेसित की उसी क्रमे पेती दुवेदी ने भी अपनी शुबकामनाय और बधाई दे कर डॉक्टर पांडे जी से अश्रवाद लिया पतपश्चात मंच के कारिकारी अद्रेक्ष त्रेश्न कांत मिश्र ने पांडे जी के समान में अपनी कुछ पंतियों से बधाई दी जिसमें लिखा हम सभी नादान मिलकर सूरज को दीपक दिखा रहे हैं उसके बाद मंच के संस्थापक ओम प्रकास मिश्र जी ने सभी उपस्तित साहितकारों का धन्यवाद ग्यापित किया और अपने हिर्दय उधार से जनम दिन की धेर सारी शुब कामनाई दी पुरी कारिकम का संचालन राजी रंजन मिश्र जी ने हर बार की तरह बहुती शांदार तरीके से संचालित करके अपनी बधाई परेसित की कारिकम की आखरी चरण में डॉक्टर वाईयास पाण्डे जी ने अपनी संस्थान श्री बजरंग लोग मानस कल्यान समीती गौरा मापी परताब गड के द्वारा नवोदे साहित एक मंच पर और अपने चरंदिन के उपलक्ष में कोच महत पूर्ण मानद उपाधी सम्मान की गोशना की, जिसमें डॉक्टर ओन प्रकास मिश्र जी को साहित बागी सम्मान की गोशना की, तथा इसी कड़ी में क्रेश् प्रतिवा पांडे अवनीश मिश्र प्रिति दुवेदी को विद्या वाच इसपती सम्मान देने की गोशना की और अन्तमे विशाल भारती और प्रदीप कुमार श्रिवास्तव को साहित भूसर सम्मान से प्रदान करने की गोशना की, जिया तब है कि इसी संस्थान से डॉ और डी लिट के समकक्ष हैं, रगनात प्रसाद शास्त्री की रिपोर्ट जी का जर्म दिन है, जिस अवसर पर आज यहां हम सभी उपस्चित हुए हैं, और उनकी आविर भावनजली हम समर्पित कर रहे हैं, उनके संदर्ब में जो कुछ भी कहा जाएगा बहुत कम है, लेकिन मैं उनके उस आविर भावनजली का कुछ अंस आपको दिखाना चारता हुँ, यह देखें, आप यह भावनजल तयार की गई है, हमारे नोदे साहतिक मंज के द्वारा, और इसमें बहुत ही अच्छी तरह तयारियां की गई हैं, और यह रहा अब्यक्टिब तो हमारे डाक्टर वाई एस पांडे जी गा, और इनके संदर्ब में आप देखें, औ और इसके बाद जो अगला पेज है, वो है, हमारे स्वयम दोरा लिखी हुई, जो उनके संदर्ब में सुबकामनाएं हैं, अध्यक्षी, मैंने डाक्टर वांप्रकाश्मिश मधुब्रत मैंने लिखा है, और इसके बाद जो है, अगला पेज है, शंपाद की, यह हमारे कृ अध्यक्षा, सुब भावाँजल संदेश, यह लिखा है, लोग को हम कारकरम की आदका रपकरना होगोगा, सुबक्त है, नमस्कार, भावाज, नमस्कार आप जवाध बहुत स्वागत है, नवदस आहितिक मंच के शन दान में अजय का एक कारकम बहुत मशेष है, बहुत महाने दो सेथ है, आज के कारकम हमारे अधरी पांडे जी हमारे आचारी जी देखे नाम में एक सिकंदर जनमोत्सों के रूप में आज मनाये जा रहा है और आप सबका बहुत-बहुत सवागत इस नौ वर्ट की सुरवात हमारे आज़री प्रकास जी के जनमोत्सों से सुरवात हो रही है खबरों में अब तक लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखे रखे और पीए समाचार